बुद्वार को ही कैबिनेट की बैठक में लिये गए निरने के अनुसार राजसरकार ने मराठा समुदाय को आर्थिक रूब से कमजोर वर्गों को आरक्षिन दिया है इसले मराठा समुदाय के चात्र अब शेक्षिनिक प्रवेश और भरती की प्रक्रिया में EWS का लाब ले सकेंगी याचिका करता विनोद पाटिल ने सरकार की फैसली पर टिपनी करती हुई कहा जैसे की हमने समय समय पर कहा है राजसरकार को EWS आरक्षिन देना या नई देना कोई विशेश आधिकार नहीं है क्योंकि खुली श्रेणी में कोई भी आर्थिक रूप से पिच्रा चात्र इस आरक्षिन का पात्र है अरक्षन गटने मजे टिकनार आहे त्या मुलेच हाई कोटा मजे टिकला आनि राज्यसरकार ची इच्छा शक्ती असेल तर इस सुप्रिम कोटा मजे निश्य टिकेले काईजाचा चवकट आसलेला आरक्षन आहे मराटा समाजने मागास पना असिद्ध किलेला है आयोगनी तसर रिपोर्ट दिलेला है तो न्यायले मदे आमी श्विकार लेला है अगर राज्यसरकार वास्तव में यह सोचती है कि मराठा च्छात्रों को इस EWS से लाब उठाना चाहिए तो अतीत में की गई सभी प्रक्रियाओं को ध्यान में रखने हुए चात्रों को ग्रेड संपादित करने की अनुमती दी जाने चाहिए क्योंकि मेडिकल जैसे शेत्रों में चात्रों को पहले ही बहुत नुक्सान उठाना पड़ा है मराठा आरेक्षन और EWS की बीच संबंद की अनुमती जाने चाहिए के बारे में बताती हुए उन्होंने यह भी कहा इस EWS और मराठा आरेक्षन की बीच कोई संबंद नहीं है इसलिए यह ढोंग करने के बजाए कि सरकार ने वास्तव में EWS आरेक्षन देकर मराठा समुदाय के लिए कुछ करे साथ ही मराठा आरेक्षन पर लगी रोक को हटाने और समुदाय को न्याय देने पर ध्यान देना चाहिए